हिर आज पर हमें आज एक और इंवेस्टृइक प्रॉब्रम लेके हुआ हैं जो कैसे चलोस में हैं अब उसके लिए कैसे प्रॉबन को सूल किया जा है इसनitionnaire में वह donne प्रॉब्रम में प्रॉब्र मेरे में प्रॉब्र प्रस लिखा भी है और सोरी किया है अब देखते हैं कोश्चे में धाय क्या इंवेटिए अब इनशी अक्टिविटी में नहीं को क्या बिएट करना है तो इसमें है क्या क्या चीजें कौन-कौन इसम दिया है इसने पहले दिया हूँ लैंड पर्चिक डिरिंग देए रुपीच्पाइब लग न नॉन करेंट इंवेश्टमेंट रूपीज 1,60,000, सेल अप मसिन्दी रूपीज 2,10,000, इंटर्स रिसीब और डिवेंचर होड ऐजे इंवेश्टमेंट रूपीज 1,10,000, एंड डिविदेंट रिसीब और सेयर्स एज इंवेश्मेंट रूपीज 30,000. अब देखिए इसमें और फ्लो भी है कंपनी के पॉइंट अवियर से, और इंफलो भी है, یensक के पास पैसा भी आ रगारा है, तो पहरे क्या करते हैं कि जितने हमाएं पास इंफलो हो रही हैं, पहले उसका calculate करते हैं कि जो company के पास इंफ्लो हो रही है उसको लिया और फिर आट फ्लो अब देख उसके बाद फिर निकालेंगे कि इंफ्लो हो रहा है या आट फ्लो हो रही है या या इसके लिए हमने पहले क्या लिया हुआ है पहले देखते हैं कौन-कौन से ऐसे आइटम ह जो कि company के यानि inflow हो रहा है इंफ्लो कभी होता है जब company से कहीं से आउट कहीं से पैसा मिलता है यानि वह कैसे आ रहा है अब देखते हैं लैंड पर फिल्डिंग लैंड पर्चेस किया है तो company का पैस थो नहीं आ रहा है और फ्लो हो रही है नॉन काइं इंवेस्टनर पर्चेस प्रहं से लॉफ वीडिंग कितने से आगा ये 6 लैक रुपीस से यानि यह जिए जिक्स लाक रुपीस से भी company के पास इंव्लोई फिर का है से लौप नॉनकाइं इंवेस्टमेंट देशल आ। इससे भी क्या हो रही है या पर घंप्रम से लॉफ इनवेस्टमेंट्ट फिर नेस्ट और से लॉप मसेंदी यहीं से बढ़ानी जिक्स भी निला कितना टूएं टें ताहँजें तो उसके लिए और यह इंफ्लोह हो रहा है तो निश्ट कहले का प्रोसिंट फॉंसे लौप मसे रुपेश तू ल्यक्तन थाउज है अब पर क्या है इंटर्स्टीप और इंवेश्मेंट रुपेश 1,000,000 यानि कंप्णी ने इंवेश्मेंट को सोड किया हुआ है इंवेश्मेंट किया अब इसका पीर क्या रहा है डिविडेंट रिसीव ऑंचेयर्स एज इन्वेस्ट्मेंट कितने का थाट्य तो यह तो नहीं तो इसके लावाद और और तोटल के पाद कितना रही है 11,10,000 यानि कंपणी के पास टोटल जो इन्फलो हुई है यानी पैसा आया वा टोटल कितना आया 11,10,000 अब कौन-कौन से आइटम में जो इसके लिए आउटफ़लो हो रहे है यानि पैसा जा रहा है कंपणी के पास से तो कौन से लैंड प्रचेस आप लैंड कितने रुपज से 5,000,000 रुपीज से अब और किसी आइटम से कंपनी पास से आउटफ़लो हो रहा है नॉन करेंट इंवेश्मेंट पर्चेस कर रही है तो कंपनी के पास भी क्या हो रही है और प्लो हो रही है यानि कितने का टू लैक सेवंटी थाउ परचेस की है फोल एक टूजन से याने कंपनी निया मसी पचेस किया है यह सब्सक्राइब के पास से क्या लिए कितने कि पेमेंट की कंपनी के पास क्या पर पर पर्चेस और मसें नहीं कितने का हो गया फोर लैक फिटी था उसे इसके लाब और प्रट दिया नहीं है आप इन तीनों को भी आड़ करते हैं फाइव लैक प्लस टुलाइब सेवंटी थाउजें प्लस फॉलाइब फिटी थाउजें टोटल करने के बाद हम आएक इतना रहा है त्वेल लैक ट्वंटी थाउजें लेकिन यह फ्लोव ली इस लिसको नोंने किसमें सोख्या ब्रैकेट में जब हम मानस की आइटम सो करते है तो किसमें सोख्या आता है तो कितना यहांप एक लैक कमपनी के पास इस प्लो लुई तोन पन कि नहीं किया हुआ है वह कितने का वायग ट्वेल लैक ट्वंटी थाउजें यानि कंप्नी के पास फ्लोष सेके यूज हो दिये जिता श्रॉ रही है जिता अजिस लूई हुआ 1,10000 कि तो नेट रेजर कितना आगया 110 नहीं मैंने आने दिए क्या हो गया क्या हो गयाईज्ट यूजञ इन्वेश्टिन अक्टिविटी टोटल कितने का हो गया 1,10,000 का अगर यह तो थी इंवेस्टिइटिटि में कमपनी ने जितना फ्लो ने क्या इन्फ्लो ने हुई उतनी आउट ट्रों यह तो इसलिए क्या वह उगया हूगा अगर यह ची आपोजिट होता आगर यह नी फ्लों इंफ्लों अधिक होती है और और फ्लों कम होता तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब जरूर कीजिए ओके थैंक यू